आज हम बनाने जा रहे हैं बिल्कुल सिंपल recipe जो हर घर में बनती है और डेली बनती है, पर एक बार इस तरह से poha बना के खाइए, निश्चित तौर पर आपको बहुत अच्छा लगेगा। तो चलिए हम आज की recipe स्टार्ट करते हैं पोहे की। उसके लिए मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डाल लिया है। तेल डालने के बाद में हम इसमें डाल रहे हैं चौथाई चम्मच राई। राई तड़कने के बाद में इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा ज़ीरा। ज़ीरा ऑप्शनल है, मुझे पसंद है इसलिए मैं डाल रही हूँ। साथ ही में मैंने यहाँ पर एक आलू को बारीक बारीक चॉप करके रख रखा है, इसे भी इसमें डाल लेते हैं। इसे हम जब तक पकाएंगे जब तक ये अच्छी तरह से गल ना जाए। बीच बीच में इसे चलाते रहेंगे। आलू का कलर थोड़ा थोड़ा चेंज हो गया है, इसे हम हल्का सा दबा के देख लेंगे इस तरह से कि गला है कि नहीं। हल्का सा कचकचा रहे उसके उस, उसी वक्त हम इसमें डाल देंगे हमारी मूंगफली। इसे भी इस आलू के साथ ही अच्छी तरह से रोस्ट कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें मूंगफली अलग से रोस्ट करके भी डाल सकते हैं, पर मैं इसी तरह से डालती हूँ, मैंने इसी तरह से डाली है। मूंगफली हमारी दो मिनट में रोस्ट हो जाएगी। उसके बाद हम इसमें डालेंगे हमारी करी पत्ता। करी पत्ता डालने से पहले हमने सब चीज़ों को साइड में कर दिया है ताकि हमारा करी पत्ता अच्छे से तड़क पाए इसमें। करी पत्ते के तड़कने के बाद में हम इसमें डालेंगे कटी हुई प्याज और कटी हुई हरी मिर्च, और इसे भी इसमें साथ में ही अच्छी तरह से भून लेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, और अगर आपको वीडियोस और रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। इसमें मैं डाल रही हूँ आधी चम्मच नमक, चौथाई चम्मच हल्दी, चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर। मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। यहाँ मैंने दो टमाटरों का छिलका उतार के बारीक बारीक काट लिया है, इसे भी इसमें डाल लेते हैं और इसे अच्छी तरह से गलने तक पका लेंगे। यहाँ पर हमने टमाटरों का छिलका उतार लिया, इसलिए टमाटर बहुत जल्दी मैशी हो जाएंगे। यहाँ पर ये देखिए टमाटर हमारे यहाँ पर अच्छी तरह से गल चुके हैं। यहाँ पर मैंने दो कटोरी poha लेकर उसके दो बार अच्छे से पानी से धो लिया है, इसका पूरी गंदगी निकाल ली है। इसमें पानी नहीं रहना चाहिए, बिल्कुल इस तरह से हमारे खिले खिले पोहे बनेंगे। poha डालने के बाद में यहाँ मैं डाल रही हूँ मैजिक मसाला, इससे पोहे का टेस्ट दुगना हो जाता है। इन सभी को हम यहाँ पर अच्छे से मिला लेते हैं।
इस तरह से बनाए हुए पोहे खिले खिले और थोड़े ड्राई बनते हैं। अगर आप थोड़े गीले पोहे पसंद करते हैं तो इस वक्त आप थोड़ा सा पानी का छींटा भी लगा सकते हैं। और अगर आप यहाँ पर खटाई पसंद करते हैं तो हल्का सा इसमें नींबू का रस भी डालें, उससे और अच्छा लगेगा ये। ये देखिए poha बनके हमारा रेडी है। इसे हम यहाँ पर दो मिनट के लिए कवर कर रहे हैं और गैस की फ्लेम को कर रहे हैं बंद। इसे दो मिनट के अंदर इसमें मसालों का अच्छा सा फ्लेवर आ जाता है। दो मिनट हो चुके हैं, हम इसे हम खोल लेते हैं और खोल के इसे एक बार अच्छे से मिला लेते हैं दोबारा से। इस तरह से मिला लेंगे हम। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से। साथ ही में इसमें डाल लेते हैं बारीक कटा हुआ हरा धनिया। ये लीजिए हमारा poha बनकर रेडी है सर्व करने के लिए। तो चलिए हम इसकी कर लेते हैं प्लेटिंग। इस तरह से poha बनाकर आप ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको ये poha कैसा लगा, आपका poha कैसा बना। इसे सर्व करने से पहले हम इसमें डाल लेते हैं थोड़ा सा नमकीन। नमकीन जो आपके पास अवेलेबल हो, यहाँ मैं डाल रही हूँ मोटा नमकीन। साथ ही में थोड़ा कटा हुआ हरा धनिया और मैं यहाँ डाल रही हूँ थोड़ा सा अनार। अनार का टेस्ट इसमें बहुत अच्छा लगता है। जब अनार का मुंह में बाइट आता है तो बहुत ही टेस्टी लगता है ये। आप भी एक बार इस तरह से बिल्कुल ट्राई करके देखें। ये लीजिए हमारा पोहा बनके तैयार है। अगर आपको वीडियोस और recipe पसंद आती है तो अपने रिलेटिव्स और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं ताकि आपको मेरे नए वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। Thanks for watching.